Renaissance age, इसको हम एलिज़ाबेथन एज भी कहते हैं, इसको शेक्सपियरियन एज भी कहते हैं और इसे फर्स्ट रोमांटिक एज भी हम कहते हैं। तो ये सारे इसी एक ही एज के नाम हैं, 1500 टू 1600। तो सर थॉमस मोर का जो वर्क था यूटोपिया, उसकी ट्रांसलेशन के साथ रेनेसेंस एज स्टार्ट होती है और मिल्टन के आखिरी वर्क के साथ रेनेसेंस एज या रेनेसेंस लिटरेचर, बेसिकली लिटरेचर के अंदर रेनेसेंस लिटरेचर के वहाँ पे रेनेसेंस लिटरेचर क्लोज होता है। तो रेनेसेंस लिटरेचर थॉमस मोर का एस वर्क यूटोपिया वहाँ से स्टार्ट होके मिल्टन का लास्ट वर्क वहाँ पे रेनेसेंस एज क्लोज होती है, Renaissance literature basically. Renaissance ये एक फ्रेंच वर्ड आप सारे जानते हैं, इसका मतलब है revival, rebirth, reawakening. The Renaissance movement was started by Dante, Petrarch and Boccaccio in Italy in fourteen century. Renaissance movement fourteen century में स्टार्ट होती है और लिटरेचर में इसे डांटे, पेट्रार्क और बुकेशियो इस मूवमेंट को स्टार्ट करते हैं। The Renaissance spread from fifteen century Italy to France, Spain and beyond. और फिर फिफ्टीन सेंचुरी में रेनेसेंस मूवमेंट इटली में आती है और इटली से फिर फ्रांस और सॉरी फिफ्टीन सेंचुरी में ये फ्रांस आती है और फ्रांस से फिर ये मूवमेंट स्पेन पहुंचती है। फोर्टीन सेंचुरी में ये इटली में थी और फिर सिक्सटीन सेंचुरी में रेनेसेंस मूवमेंट इंग्लैंड में पहुंचती है। इसमें क्या है जी, man discovered himself in the universe, के यूरोप जो कि डार्कनेस में था और वहाँ लर्निंग का और डिस्कवरीज़ का तमाम प्रोसेस रुक चुका था, डार्क एजेस में था यूरोप, तो दोबारा फिर यहाँ पे लर्निंग का आगाज़ होता है, इसलिए इसको हम एक न्यू इरा फॉर यूरोप भी हम इसे कहते हैं। तो इसमें इंसान ने अगेन अपनी आप अपना पोटेंशियल डिस्कवर किया कि मैन इंसान का क्या पोटेंशियल है, और इसके अलावा उसने अपने अलावा अदर यूनिवर्स को भी डिस्कवर करने का प्रोसेस अगेन से स्टार्ट कर दिया। इसको एज ऑफ ट्रांजिशन कहते हैं क्योंकि यहाँ से मेडिवलिज्म और मॉडर्न एज में एक शिफ्ट हो रहा है कि मेडिवल एज ख़त्म हो रही है, मिडल एज ख़त्म हो रही है और मॉडर्न एज स्टार्ट हो रही है, तो इसलिए इसको एज ऑफ ट्रांजिशन भी कहते हैं। एम्फेसिस ऑन ह्यूमनिज्म, और इस एज में जो बेसिक फोकस था वो ह्यूमनिज्म पे था। ह्यूमनिज्म क्या होता है कि ह्यूमनिज्म से मुराद है, आप उसे कहेंगे उर्दू में उसे हम इंसानियत कहते हैं, लेकिन उसका मतलब क्या होता है कि यहाँ तक जो टाइम पीरियड था वो सारा का सारा किंग्स पर मुश्तमिल था, मोनार्कियल एरा था ये सारा, और हर जगह बादशाहत थी। तो हालात ऐसे थे कि बादशाह डोमिनेंट होते थे और अगर किसी की ज़िंदगी की इम्पोर्टेंस है तो वो सिर्फ बादशाह की ज़िंदगी की इम्पोर्टेंस थी, आम इंसान को इतना इम्पोर्टेंट नहीं समझा जाता था। तो ह्यूमनिज़म का क्या है? रिस्पेक्ट फॉर इंडिविजुअल, कि हर इंसान इम्पोर्टेंट है, चाहे वो बादशाह है या वो ग़ुलाम है, चाहे वो आला है या वो अदना है, हर इंसान की उतनी ही इम्पोर्टेंस है जितनी कि एक बादशाह की लाइफ की इम्पोर्टेंस है। तो इसे हम ह्यूमनिज़म कहते हैं। Uh, beginning in Italy and spreading to the rest of the Europe by 16th century, its influence was felt in art, architecture, literature, music, science, technology, politics, religion and other aspects of intellectual inquiry. तो Renaissance एज सिर्फ लिटरेचर में नहीं है बल्कि हर फील्ड ऑफ लाइफ में रेनेसेंस एलिमेंट्स, रेनेसेंस के जो इम्पैक्ट्स हैं वो महसूस किए गए, जैसे कि आर्ट, आर्किटेक्चर, लिटरेचर में तो वैसे ही रेनेसेंस है, music, science, technology, politics, even religion में भी हमें रिफॉर्मेशन नज़र आती है। रिलीजन भी चेंज हो रहा था, रिलीजन के पॉइंट ऑफ व्यूज़ भी चेंज हो रहे थे। Renaissance scholars were most interested in recovering and studying Latin and Greek literary and historical text. और रेनेसेंस जो स्कॉलर्स थे उन्होंने तमाम ओल्ड लिटरेचर को दोबारा रिवाइव किया, लाइब्रेरी से बुक्स निकाली और ख़ास तौर पर लैटिन और जो ग्रीक लिटरेचर और जो हिस्टोरिकल लिटरेचर था उसको दोबारा रिवाइव किया, बुक्स को ट्रांसलेट किया और वहीं से एक नई डायरेक्शन उन्हें मिली और एक नया लिटरेचर प्रोड्यूस करने की तरफ वो चल दिए। The beginning of English Renaissance is often taken as a convenience to be 1485. तो इंग्लिश रेनेसेंस वो कहते हैं कि 1485 से आप कह सकते हैं कि उसका आगाज़ बेसिकली हो चुका था। When the Battle of Bosworth Field ended the War of Roses and inaugurated the Tudor dynasty. कि ट्यूडर डायनेस्टी से रेनेसेंस पीरियड का आगाज़ हो गया था। कि हमने एंग्लो नॉर्मन एज में वॉर ऑफ रोजेस की बात की थी। वॉर ऑफ रोजेस जो कि एक दो रॉयल फैमिलीज़ के आपस की वॉर थी इक़्तिदार के लिए, तो उस वॉर का ट्यूडर ख़ात्मा करते हैं। तो ट्यूडर फिर वहाँ से ट्यूडर डायनेस्टी की बुनियाद रखते हैं और वहीं से रेनेसेंस एज का आगाज़ हो जाता है। ठीक है, तो ट्यूडर डायनेस्टी चलती रहती है और क्वीन एलिजाबेथ ट्यूडर डायनेस्टी की लास्ट क्वीन थी। और फिर क्वीन एलिजाबेथ के बाद जब जेम्स वन आते हैं तो जेम्स वन यहाँ से फिर स्टुअर्ट डायनेस्टी, स्टुअर्ट फैमिली की जो हुकूमत है वो स्टार्ट हो जाती है। तो इस तरह ट्यूडर डायनेस्टी के साथ ही जिसने वॉर ऑफ रोजेज़ का ख़ात्मा किया और फिर वहाँ से रेनेसेंस एज के जो ट्रेसेस हैं वो शुरू हो जाते हैं। By 1558, England's golden age began with the crowning of Queen Elizabeth I. तो क्वीन एलिजाबेथ वन का जो इरा है जो कि 1558 से स्टार्ट होता है, इसको इंग्लैंड की तारीख का एक गोल्डन इरा कंसीडर किया जाता है।
बाकी देखते हैं जी इसमें फिजिकल डिस्कवरीज क्या हो रही थी इस एज के अंदर, कि रेनेसांस एज में बेशुमार डिस्कवरीज, इन्वेंशंस और बेशुमार लिटरेचर प्रोड्यूस हो रहा था। तो ये एक बड़ी एक आप वाइब्रेंट किस्म की आप एज इसे आप कह सकते हैं। During the Renaissance extending from 1450 to 1650, every continent was visited and mostly mapped by Europeans. और सारा का सारा यूरोप इसमें एक्टिव हो गया था और यूरोपियंस अपने अपनी कंट्री से निकले, उन्होंने बाकी अदर कॉन्टिनेंट्स को डिस्कवर किया, बहुत सारे फिजिकल डिस्कवरीज, आइलैंड डिस्कवर किए। और जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं वास्को डे गामा है, उन्होंने सर्कमनेविगेटेड द अर्थ। तो ये डिस्कवर तो अमेरिका करने चले थे, लेकिन इन्होंने इंडिया डिस्कवर कर लिया। इसके अलावा जितने भी सी रूट्स हैं वो सारे इन्होंने बनाए वास्को डे गामा ने। कोलंबस ने अमेरिका डिस्कवर किया। कोपरनिकस एक बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं, इन्होंने सोलर सिस्टम डिस्कवर किया, ठीक है। इसी तरह आगे चले, in 1606 the Dutch navigator William Janszoon sailed from East Indies in the VOC ship Duyfken and landed in Australia. और विलियम जेंजोम ने ऑस्ट्रेलिया डिस्कवर किया। Ferdinand Magellan rounded the world in 1521। पंद्रह सौ इक्कीस में फर्डिनेंड मैगलेन ने दुनिया का चक्कर लगाया। ये एक एयर बैलून पे इन्होंने दुनिया का जो है वो एक चक्कर इस तरह लगाया था। तो ये उस टाइम का बड़ा फेमस एक वाक़या था, इस पे फिर बाद में मूवी भी बनती है। Sir Thomas More's essay Utopia was translated into English from Latin in 1551, was suggested by Plato's Republic. तो थॉमस मोर का जो वर्क जो कि फिफ्टीन सेवनटीन में फिफ्टीन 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 सेवनटीन में लिखा गया, बाद में फिफ्टीन फिफ्टी वन में ट्रांसलेट हुआ। तो यहाँ से भी कहा जाता है कि इंग्लिश रेनेसांस यहाँ से स्टार्ट होती है। तो थॉमस मोर का एसे यूटोपिया ये अरिस्टोटल की, सॉरी प्लेटो की जो बुक थी रिपब्लिक, बिल्कुल उसी के डिज़ाइन पे, उसी के स्टाइल पे लिखा गया। ये उसका रेप्लिका भी ये कहलाता है। तो उसमें एक आइडियल वर्ल्ड का उन्होंने कॉन्सेप्ट पेश किया। तो ये इस टाइम की बड़ी आप कह सकते हैं कि डिस्कवरीज थी। प्रिंटिंग प्रेस इससे पहले जब वो आ चुकी थी, एंग्लो नॉर्मन एज में ही वो इंट्रोड्यूस हो चुकी थी। तो इन सारी चीज़ों ने जो है वो एक अहम रोल जो है वो परफॉर्म किया। आगे रिफॉर्मेशन देखते हैं। King Henry eight revolted against the Pope and made his own Church of England. तो किंग हेनरी एट की बात करें तो उन्होंने रिलीजन के अंदर रिफॉर्मेशन का आगाज़ किया।
पोप के अगेंस्ट उन्होंने एक तहरीक जो वो स्टार्ट की, इंग्लैंड के बादशाह ने। तो पोप के बारे में आप जानते हैं कि जैसे क्रिश्चियनिटी में जो मेन जो सुप्रीम उनका बड़ा पादरी जिसे हम कहते हैं, वो पोप है। और क्रिश्चियनिटी की हिस्ट्री की बात करें तो क्रिश्चियनिटी में पहले सिर्फ एक ही फ़िरका था जिसे हम कैथलिक कहते हैं, कैथलिक चर्च, जो कि रोम के अंदर, इटली के अंदर ये चर्च है, अभी भी है। और वहीं से पोप और सारी दुनिया के क्रिश्चियंस को वहीं से वो कंट्रोल करते थे और अभी भी कंट्रोल करते हैं। तो एक ही फ़िरका था। फिर आ, लेकिन उसकी पूरी एक हायरार्की है कैथलिक चर्च की, उसमें ट्रेडिशंस हैं, उसमें आ, पूरी इनकी मजहबी हायरार्की है। सबसे ऊपर पोप है, कार्डिनल है, बिशप है, समनर पार्टनर, ये सारे उस हायरार्की में आते हैं। तो उसमें आहिस्ता आहिस्ता मज़हब जो है वो एक तो पॉलिटिक्स के अंदर बहुत ज़्यादा उसकी इंटरफेरेंस थी, इवन के बादशाह से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता था पोप। और दूसरा मज़हब के अंदर करप्शन बहुत ज़्यादा आ गई थी। जैसे कि आप कैंटरबरी टेल पढ़ते हैं चौसर की, उसमें भी रिलीजन के अंदर करप्शन के एविडेंसेस मिलते हैं। जैसे कि क्रिश्चियनिटी में आप जानते हैं कि अगर आ, आपने कोई सिन किया है तो वहाँ पे क्रिश्चियनिटी में क्या होता है कि आपने उसकी कन्फेशन करनी होती है समनर के सामने कि जी मुझसे ये सिन हो गया है, और फिर पार्टनर आपका माफ़ी नामा जब वो लिखता है तो चर्च की फ़ीस होती है, जुर्माना होता है जो कि चर्च को जाता है, और चर्च फिर उसे गरीबों की बेहतरी में वो से मिशन स्कूल्स होते हैं, क्रिश्चियनिटी की आगे उसको स्प्रेड करने में खर्च होता है, तो वो जुर्माना लिया जाता है और फिर वो माफ़ी नामा दे दिया जाता है, जी आपका ये गुनाह माफ़ कर दिया गया है। और खुदा जो है, खुदा के बिहाफ पे, मतलब खुदा ने अगर मतलब समनर पार्टनर ने माफ़ कर दिया तो वो समझे खुदा ने माफ़ कर दिया, चर्च ने माफ़ कर दिया समझे खुदा ने माफ़ कर दिया। तो आ, फिर क्या था कि ये सारे लोग फिर लोगों की आ, को ब्लैकमेल करने लगे। जुर्माना अगर फॉर एग्जांपल फ़ीस एक रुपया तो वो दो रुपये लेते या ब्लैकमेल करके ज़्यादा लेते। आ, तो इस तरह मज़हब के अंदर बहुत ज़्यादा मतलब करप्शन के एलिमेंट्स पैदा हो चुके थे और आम लोग मजहबी इन लोगों से बहुत तंग थे, ब्लैकमेल होते थे। तो इस तरह की बड़ी बहुत सारी बातें थी। तो किंग हेनरी एट ने बादशाह के ख़िलाफ़ रिवोल्ट का ऐलान किया। इससे पहले जॉन वाइक्लिफ ने एंग्लो नॉर्मन एज में रिफॉर्मेशन का आगाज़ कर दिया था। वहाँ पर अगर पढ़ें जॉन वाइक्लिफ का ज़िक्र आता है वहाँ पे, और उसने भी रिफॉर्मेशन का आगाज़, उसने बात करना शुरू कर दी थी। तो फिर Renaissance Age से बाकायदा रिफॉर्मेशंस का आगाज़ किया गया। और फिर एक The Protestant Reformation began in 1517 with Martin Luther's attack on church penitential system, order and doctrine. और फिर हेनरी एट ने मार्टिन लूथर को सपोर्ट किया, ये बहुत बड़े पादरी थे और इन्होंने एक मज़हब के अंदर रिफॉर्मेशन का आगाज़ किया और एक नए फ़िरके की बुनियाद रखी प्रोटेस्टेंट 1517 के अंदर। In the 16th century, Martin Luther, a German monk, led the Protestant Reformation, a revolutionary movement that caused a split in the Catholic Church. Uh, Luther uh, questioned many of the practices of church and whether they aligned with the teachings of the Bible. तो मज़हब में जो ऐसी चीज़ें ऐड हो चुकी थी जो कि पहले मज़हब का हिस्सा नहीं थी और मज़हब को रिफॉर्म करने की बात हुई और प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन का नाम दिया गया। तो इस तरह मार्टिन लूथर ने किंग हेनरी एट की सपोर्ट के साथ प्रोटेस्टेंट्स की बुनियाद रख दी। As a result a new form of Christianity known as Protestantism was created और एक इंग्लैंड में एक नया फ़िरका जो है वो बन गया। The English revolt against the church in Rome began in earnest in the 1534 when Parliament passed the Act of Supremacy uh, declaring Henry VIII rather than Pope of rather than the Pope to be supreme head of the English Church. तो 1534 में पार्लियामेंट से हेनरी एट ने एक्ट भी पास करवाया कि पोप सुप्रीम नहीं है बल्कि हेनरी एट जो है वो ज़्यादा सुप्रीम है। आ, मतलब जो हेड ऑफ the state है वो पोप नहीं है बल्कि वो बादशाह होता है। फिर उसके बाद two years later Henry eight began the dissolution of the monasteries in which all property formerly belonging to English Catholic uh, monasteries became property of the crown. और इवन के तमाम तर प्रॉपर्टीज़ हर किस्म की जायदाद वो क्रिश्चियनिटी की थी की कंसिडर की जाती थी कि वो पोप की है। तो फिर हेनरी एट ने एक और एक्ट पास करवाया जिसमें ये हुआ कि जो स्टेट का जो मालिक है हर किस्म की प्रॉपर्टी का मालिक वो बादशाह है वो पोप नहीं है। ठीक है? तो इस तरह आहिस्ता आहिस्ता पोप से आज़ादी हासिल की गई उसके रूल्स को ख़त्म किया गया इंग्लैंड के अंदर कि पहले जी पोप सुप्रीम नहीं है बादशाह सुप्रीम है फिर ये कि हर प्रॉपर्टी चर्च की मलकियत नहीं है बल्कि बादशाह की मलकियत है। तो इस तरह जो पावर है वो बादशाह को दी गई और आहिस्ता आहिस्ता इंग्लैंड ने पोप से जान छुड़ाई। तो फिर फाइनली जो है वो आगे हम प्योरिटन एज में पढ़ेंगे फिर आगे क्या होता है। और इस तरह फिर प्रोटेस्टेंट्स जो है उनकी बुनियाद रख दी गई और एंग्लिकन चर्च बन गया चर्च ऑफ इंग्लैंड बन गया और चर्च ऑफ रोम से ताल्लुक़ बिल्कुल ख़त्म हो गया। आ, तो ये इस एज की एक बहुत बड़ी जो है वो रिफॉर्मेशन कहते हैं, एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है, बहुत बड़ा शिफ्ट है from Catholic to Protestant ठीक है? तो ये है जी इस एज की हिस्ट्री इस एज का बैकग्राउंड होपफुली यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। कोई बात समझ नहीं आई तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ओके जी I think clear है। आगे चलते हैं एलिजाबेथन ड्रामा। अब लिटरेचर की बात करते हैं। लिटरेचर की बात करें तो सबसे डोमिनेंट जॉनरा ड्रामा है और ड्रामे में देखें तो ड्रामे में टू पीरियड्स हैं, फर्स्ट पीरियड और second period. First period minor period है, उसमें कोई ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं है। सेकंड पीरियड में ज़्यादा डेवलपमेंट है। फर्स्ट पीरियड में देखें तो some academic writers made attempt to write original English plays on Latin model. Exact classical model, Latin model follow करने की कोशिश की गई, लेकिन लोग वो उसमें इतना कामयाब ना हो सके। जैसे कि निकोलस इडल्स हैं, रेल्फ रॉयस्टर डॉयस्टर ये कॉमेडी लिखी, जॉन स्टील्स हैं, ग्रूमर गर्टन्स नीडल ये कॉमेडी है, और थॉमस सैकविल गॉर्बिडियस और फेरिक्स एंड पोरिक्स ये एक ट्रेजेडी है। तो ये तीन राइटर हैं जो फर्स्ट पीरियड में इंक्लूड होते हैं। उसके बाद है जी सेकंड पीरियड, और यही पीरियड सबसे ज़्यादा सुप्रीम पीरियड कहलाता है और यही पॉपुलर हुआ। इसमें <coughs> तीन चीज़ें, एक है यूनिवर्सिटी विट्स और दूसरा है शेक्सपियर और तीसरा है बेन जॉनसन। सबसे पहले देखते हैं जी university wits. Second period of Elizabethan drama was dominated by university wits, professional set of literary man. इनको यूनिवर्सिटी विट्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये सारे के सारे यूनिवर्सिटी स्कॉलर्स थे, पढ़े लिखे लोग थे और ड्रामा लिखना स्टार्ट किए, that's why इनको यूनिवर्सिटी विट्स कहा जाता है। इसमें सात लोग हैं, छः माइनर हैं और सेवन एक मेजर है। मार्लो इसमें मेजर है और बाकी सिक्स माइनर कंसीडर किए जाते हैं। मार्लो को सेंट्रल सन और बा, बाकियों को स्टार्स उसमें कंसीडर किया जाता है। यूनिवर्सिटी विट्स में देखें थॉमस केड है, John Lyly, George Peele, Robert Greene, Thomas Lodge, Thomas Nash, Christopher Marlowe, ये सेवन राइटर्स ये यूनिवर्सिटी विट्स में इंक्लूड होते हैं। इसमें ये सारे माइनर हैं, ये चार माइनर यहाँ पे डिस्कस हुए हैं, दो का तो बिल्कुल वर्क ही नहीं है। लास्ट में जो थॉमस नैश और क्रिस्टोफ और थॉमस लॉज है, इनका कोई वर्क रिमार्केबल नहीं है कि जिसे मेंशन किया जा सके। तो ऊपर जो चार हैं जो माइनर हैं उनमें जॉन लिली, इनके वर्क सिर्फ देख लेते हैं, यूफ्यूज़, कंपास, एंडेमियन और मिडास। और जॉर्ज पील देखें, the arrangement of Paris, David and Bathsheba, और थॉमस केड, इनका एक ही वर्क है जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और वो है the Spanish tragedy. Robert Greene, Orlando Firoso, Friar Bacon and Friar Bungay, Alphonsus King of Aragon and George Green, ये इनकी कंट्रीब्यूशन है। तो ये John Lyly, George Peele, Thomas Kyd और रॉबर्ट ग्रीन का वर्क है और ये माइनर राइटर कहलाते हैं, प्ले राइट्स कहलाते हैं यूनिवर्सिटी विट्स। और यूनिवर्सिटी विट्स में बात करें तो मेजर कौन है? क्रिस्टोफर मार्लो। आप, आपने इनका एक वर्क पढ़ा होगा, डॉक्टर फॉस्टस पढ़ा होगा या जियो ऑफ माल्टा पढ़ा होगा। Sixteen sixty four to fifteen ninety three इनका टाइम पीरियड है। आ, बड़ी अर्ली इनकी डेथ हो जाती है। अगर आप ईयर्स काउंट करें तो थोड़े से इनके ईयर्स कोई बनते हैं, और twenty nine I think twenty nine years में इनकी डेथ हो जाती है। इनके जो है वो सिक्स प्लेज इन्होंने लिखे, उसमें फोर कंप्लीट थे और टू इनकम्प्लीट प्लेज थे। जो कंप्लीट प्लेज थे वो हैं जी टेम्बरलेन, ये फर्स्ट प्ले है, Doctor Faustus, the Jew of Malta और एडवर्ड टू ये लास्ट प्ले है। तो इसमें आपने कम से कम डॉक्टर फॉस्टस और द जियो ऑफ माल्टा ये दो आपने लाजमी पढ़ने हैं, इनमें से आपका क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड हैं, ये दोनों सिलेबस में इंक्लूडेड है। क्रिस्टोफर मार्लो की लाइफ के बारे में काफ़ी मिस्ट्रीज़ हैं कि इनकी डेथ कैसे हुई, इनको कत्ल किया गया। ये एक बेसिकली स्पाई थे और इन्हें कत्ल किया गया एक बार के अंदर, और इनकी जो डेथ है वो एक अभी भी अनसॉल्व एक मिस्ट्री कंसीडर की जाती है। इनकी कंट्रीब्यूशन क्या है कि इन्होंने he used blank verse in English drama, और ब्लैंक वर्स को फर्स्ट टाइम इंग्लिश ड्रामे के अंदर जो है वो यूज़ किया जा रहा है, और इसी वजह से इनको father of English dramatic poetry कहा जाता है। ठीक है कि ड्रामा है तो ड्रामे के अंदर भी पोइट्री है, ब्लैंक वर्स एक पोइटिक स्टाइल है। ठीक है, अनराइम्ड आयम्बिक पेंटामीटर जिसे हम कहते हैं, वो ब्लैक ब्लैंक वर्स की डेफिनेशन है, जिसमें टेन सिलेबल्स होते हैं, फाइव सिलेबल्स स्ट्रेस्ड और फाइव जो है वो अनस्ट्रेस्ड होते हैं। ठीक है, तो इसे हम ब्लैंक वर्स कहते हैं। तो फर्स्ट टाइम ड्रामे में ब्लैंक वर्स मार्लो ने इंट्रोड्यूस करवाई थी, और फिर उसके बाद मार्लो की जो ब्लैंक वर्स है वैसे उसमें थोड़ी से फॉल्ट्स भी हैं उसे, आ, और फिर जो इसी ब्लैंक वर्स को शेक्सपियर ने भी अडॉप्ट किया और उसे परफेक्ट उसे परफेक्ट किया। मार्लो के बाद जो शेक्सपियर ने लिखा उसमें परफेक्शन थी, और मार्लो की जो वीकनेसेस थी उन पे ओवरकम किया शेक्सपियर ने, और फिर उन्होंने एक परफेक्ट ब्लैंक वर्स जो है वो लिखी। तो इसलिए कहा जाता है अक्सर कि नो मार्लो नो शेक्सपियर, अगर मार्लो ना होता तो शेक्सपियर भी ना होते, क्योंकि मार्लो के एक्सपीरियंसेस शेक्सपियर ने अप्लाई किए अपने वर्क के अंदर। तो अगर क्रिस्टोफर मार्लो अगर थोड़ा मज़ीद और ज़िंदा रहते तो हो सकता है कि हमें हमारे पास और बहुत अच्छे प्लेस पढ़ने के लिए हमें मिलते।
उसके बाद फिर बात करते हैं शेक्सपियर 1564 टू 1616 ये इनका ड्यूरेशन है और ये the greatest of all Elizabethan dramatist अपने टाइम के सबसे बड़े ड्रामाटिस्ट हैं, बड़े राइटर हैं, पोइट भी हैं और इंग्ल, इनको इंग्लैंड का नेशनल पोइट भी कहा जाता है। Born in 1564 at Stratford Warwickshire father John Shakespeare mother Mary Arden wife Anne Hathaway हैं जी। और शेक्सपियर के बारे में बड़ी हैं कि काफ़ी स्पेकुलेशंस की जाती हैं कि ये एक गरीब से घर से इनका ताल्लुक़ था, लंदन आते हैं और जॉब के सिलसिले में, फिर उसके बाद ये एक थिएटर से मुंसलिक हो जाते हैं, वहाँ पर एज ए फुट बॉय काम करते हैं, सफाई सुथराई का। फिर वहीं से जो है वो जो लोग एक्टिंग करते थे उनकी एक्टिंग को देखते थे और फिर वहीं से एक्टिंग सीख ली, फिर एक्टिंग करना स्टार्ट कर दी। फिर उसके बाद जब एक्टिंग करते थे तो फिर वो डायरेक्शन सीख ली कि कैसे डायरेक्ट करवाया जाता प्ले, फिर डायरेक्शन सीख ली तो उसके बाद फिर ड्रामा राइटिंग की तरफ आ गए। तो कोई इनकी ख़ास यूनिवर्सिटी एजुकेशन नहीं थी जिस तरह यूनिवर्सिटी विट्स की यूनिवर्सिटी एजुकेशन थी, नॉर्मल सी एजुकेशन थी, लेकिन उसके बावजूद he was a man of high genius. और शेक्सपियर के जो प्लेज हैं वो आज भी उतनी पॉपुलर हैं जितने कि उस टाइम में थे। तो उनकी पॉपुलैरिटी आज तक कम नहीं हुई, इनके प्लेज आज भी परफॉर्म किए जाते हैं स्टेज के ऊपर। तो बहुत ही successful writer in history of English literature आप इन्हें कह सकते हैं। He wrote two narrative poems, इन्होंने दो पोएम्स भी लिखी, Venus and Adonis, the Rape of Lucrece, और 154 सोनेट्स लिखी, 37 प्लेज लिखे। His work extended over 22, uh, 24 years, beginning about 1588 and ending about 1612. ठीक है जी, तो 24 इयर्स में इन्होंने अपना सारा काम जो है वो कंप्लीट किया। तो आगे इनके वर्क को हम फोर पीरियड्स में भी डिवाइड करते हैं। अच्छा, यहाँ पर देखिए recreation of Shakespeare Globe Theatre, इन्होंने अपना फिर बाद में थिएटर बना लिया जिसे ग्लोब थिएटर कहा जाता था। ये इस तरह ये थिएटर हुआ करता था उस टाइम पे, ये आप यहाँ देख सकते हैं। शेक्सपियर जहाँ परफॉर्म करते थे, डायरेक्ट करवाते थे, और ये उनका अपना ग्लोब थिएटर था। इनके वर्क को फोर पीरियड्स में डिवाइड करते हैं। पहला पीरियड है 1577 से 1593। ये early experimental work and revision of old plays जिसे हम कहते हैं। आ, ये थ्री है जी, three parts of Henry six and Titus Andronicus ये लिखे गए। उसमें his first comedies लिखी गई जैसे कि Love's Labour Lost, the Two Gentlemen of Verona, the Comedy of Errors, a Midsummer Night's Dream, ये सारी कॉमेडीज़ हैं जो कि इसी टाइम पे लिखी गई। His first chronicle play Richard three लिखा गया, ट्रेजेडी रोमियो एंड जूलियट लिखी गई। ये सारा फर्स्ट पीरियड में इंक्लूड होता है। सेकंड पीरियड की बात करें 1594 से 1600, ये सेकंड पीरियड है।
Great comedies and chronicle plays उन्होंने इस टाइम पे लिखे। Richard two, King John, the Merchant of Venice, Henry four, Henry five, the Taming of the Shrew, the Merry Wives of Windsor, Much Ado About Nothing, As You Like It and Twelfth Nights. तो इसमें आपको मर्चेंट ऑफ वेनिस और मच अडू अबाउट नथिंग और ट्वेल्थ नाइट ये आपको ला, लाजमी आपने पढ़नी है। और पीछे जो है वो उसमें रोमियो जूलियट आपने लाजमी पढ़ना है, मिड समर नाइट ड्रीम लाजमी पढ़ना है। आ, हाँ ये दो आपने कम अज़ कम लाजमी पढ़ने हैं। शेक्सपियर के टोटल थर्टी सेवन है ना, कम अज़ कम आपने ट्वेल्व लाजमी पढ़ने हैं, ट्वेल्व प्लेज, उनमें से क्वेश्चंस जो है वो लाजमी आते हैं। थर्ड पीरियड की बात करें तो सिक्सटीन ज़ीरो वन से सिक्सटीन ज़ीरो एट ये इनका है और यही इनका पीरियड सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुआ और इसी में इन्होंने सबसे अच्छा काम प्रोड्यूस किया। इसमें ग्रेटेस्ट ट्रेजिडीज़ हैं, सारी की सारी ट्रेजिडीज़ हैं, जैसे कि Hamlet, Othello, King Lear, Macbeth, Julius Caesar, All's Well That Ends Well, Measure for Measure, Troilus and Cressida, Antony and Cleopatra, ये सारे ट्रेजिडीज़ हैं जो इस टाइम पे लिखी गई। इसमें आपने Hamlet, Othello, King Lear, Macbeth, Julius Caesar, Antony and Cleopatra ये लाजमी आपने पढ़नी है। फिर इनका फोर्थ पीरियड आता है 1608 से 1612 तक। इसमें ट्रेजिक कॉमेडीज़ और ड्रामेटिक रोमांसेस लिखे। एक नया जॉनरा इंट्रोड्यूस करवाया ट्रेजिक कॉमेडी कॉमेडीज़ का। ट्रेजिक या कॉमेडी होती है या ट्रेजेडी होती है, और एक तीसरी जो किस्म थी वो इन्होंने जो इन्वेंट की वो थी ट्रेजिक कॉमेडी। ट्रेजिक कॉमेडी क्या होती है? जैसे कि कॉमेडी में हैप्पी एंडिंग है और ट्रेजेडी में अनहैप्पी एंडिंग है। और ट्रेजिक कॉमेडी क्या होती है कि उसमें स्टार्ट में से लेकर एंड तक बड़ी टेंशन रहती है, ट्रेजिक सिचुएशन होती है, लेकिन एंड अचानक से उसमें रिवर्स रिवर्सल आता है और एंड जब वो हैप्पी हो जाता है, तो इसे ट्रेजिक कॉमेडी कहते हैं। The Tempest, the Winter's Tale, Cymbeline, ये इनकी ट्रेजिक कॉमेडीज़ है। इसमें आपने टेम्पेस्ट, the winter's tell ये दोनों आपने लाजमी पढ़नी है। तो इस तरह शेक्सपियर की कंट्रीब्यूशन इंग्लिश लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा है। आ, इनकी करेक्टराइजेशन, इनकी डाइवर्सिटी, इनके हिस्टोरिकल प्लेज, ये सारी इनकी कंट्रीब्यूशन है। और इसके अलावा इन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर कोई 1700 या 1800 वर्ड्स ऐड किए, ठीक है। इससे पहले वो वर्ड्स डिक्शनरी में इंग्लिश लैंग्वेज में मौजूद नहीं थे। इन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज में कोई 1700 और सिक्सटी एटीन हंड्रेड वर्ड्स कंट्रीब्यूट किए। ये भी एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है शेक्सपियर की। फिर जी बेन जॉनसन आते हैं। बेन जॉनसन जो कि शेक्सपियर के राइवल भी हैं, दोस्त हैं, लेकिन राइटिंग के अंदर राइवल है। Opposite of Shakespeare broke from romantic tendency. हाँ, इस लिहाज से भी राइवल हैं कि शेक्सपियर रोमांटिक हैं और बेन जॉनसन क्लासिकल हैं। He was classical, moralist and realistic. और जो क्लासिकल होते हैं वो रियलिस्टिक भी होते हैं, तो और ये मॉरलिस्ट भी थे।
राइटर ऑफ मेनली कॉमेडीज़, ज़्यादातर इन्होंने कॉमेडीज़ लिखी हैं, जैसे कि Volpone, the Silent Women, the Alchemist और बार्थोलोमियो, ये सारी इनकी कॉमेडीज़ हैं। Every Man in His Humour and Every Man Out of Humour, ये भी इनकी एक कॉमेडी है। तो बेन जॉनसन भी एक पॉपुलर और पॉप, इनको पॉपुलर राइटर के अंदर हम इन कंसीडर करते हैं। तो यहाँ तक जी एलिज़ाबेथन ड्रामा था, मोस्ट इम्पॉर्टेंट जॉनरा। उसके बाद आगे चले तो एलिज़ाबेथन पोइट्री है। एलिज़ाबेथन पोइट्री भी वेल रिनाउंड पोइट्री है, उस और उसमें अच्छी कंट्रीब्यूशन है। और देखते हैं जी कौन कौन सी कंट्रीब्यूशन है। Opens with the publication of Tottel's Miscellany, और एलिज़ाबेथन पोइट्री टोटल्स मिससेलिनी किताब का नाम है, आ, उसकी पब्लिकेशन के साथ एलिज़ाबेथन पोइट्री का आगाज़ होता है। 1577 में ये पब्लिश होती है और first English poetry of Renaissance भी इसे हम कहते हैं। थॉमस वाइट एंड सरे, इन दो राइटर्स हैं जिन्होंने ये किताब पब्लिश की और दोनों की पोएम्स इस इसमें इंक्लूडेड थी। और इसमें they attempted blank verse, blank verse का इस्तेमाल इन्होंने पोइट्री में किया। ब्लैंक वर्स इंग्लैंड के अंदर पहली दफ़ा सरे ने इंट्रोड्यूस करवाई, ठीक है। Wrote sonnets in Petrarchan model, इसके अलावा पेट्रार्कन मॉडल भी अप्लाई किया और उसमें सोनेट्स भी लिखी। तो थॉमस वाइट और सरे ये इस टाइम के बड़े राइटर्स हैं, पोइट हैं, और दोनों कोर्टियर पोइट्स इन्हें हम कहते हैं। ये बादशाह के दरबार के साथ भी ये अटैच थे। उसके बाद थॉमस सैकविल है, इनका एक वर्क है mirror for magistrate. Philip Sidney जी, ये भी बड़े बड़ा नाम है पोइट्री के अंदर, वर्सेटाइल जीनियस है। He was soldier, courtier and poet. तो सोल्जर भी थे, कोर्टियर भी थे और पोइट भी थे। Queen Elizabeth called him jewels of her crown. Queen के भी बहुत क्लोज थे और क्वीन इन्हें ज्यूल्स ऑफ हर क्राउन कहा करती थी। और इनका पोइट्री में अगर वर्क देखें तो एस्ट्रोफल एंड स्टेला, ये इनका पोइटिक एक वर्क है। उसके बाद एडमंड स्पेंसर हैं जी, लास्ट पोइट हैं जो कि इस टाइम के सबसे बड़े पोइट हैं। इन तमाम पोइट से सबसे बड़े poet Edmund Spenser. Poet of chivalry and medieval allegory इन्हें कहा जाता है, नॉन ड्रामेटिक पोइट कहा जाता है, poet of beauty, music and harmony भी इन्हें कहा जाता है। इनका वर्क देखें तो द फेरी क्वीन जो कि सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुआ, आप सारे जानते हैं फेरी क्वीन के बारे में। The शेफर्ड्स कैलेंडर है, एस्ट्रोफल, एमोरेटी एंड एपिथेलेमियन, ये सारे इनकी पोइटिक कलेक्शन है इनकी। और इनकी इंग्लिश लिटरेचर के अंदर जो मेन कंट्रीब्यूशन है वो है स्पेंसेरियन स्टेंजा के। बाकी देखें हीरो कपलेट है, ब्लैंक वर्स है, ये सारे क्लासिकल मॉडल्स हैं और उनमें लिखा जा रहा है, मतलब हर चीज़ बारोड है। और जेनुइनली जो चीज़ जेनुइनली इस टाइम के अंदर जो बनाई गई इंग्लिश जो चीज़ है वो है स्पेंसेरियन स्टेंजा। ये इंग्लिश मॉडल है जो फर्स्ट मॉडल जो किसी राइटर ने बनाया और जिसमें लिखा, वरना हर चीज़ बाहर से ही कॉपी की जा रही थी।
तो स्पेंसेरियन स्टेंजा फिर बाद में पॉपुलर भी हुआ, बहुत बड़े बड़े राइटर्स ने उसे अपने पोएम पोएम्स में इस्तेमाल भी किया, जैसे कि थॉमसन है, उन्होंने द कासल ऑफ इंडोलेंस में स्पेंसेरियन स्टेंजा यूज़ किया, कीट्स ने the Eve of Saint Agnes में, शैले ने द रिवोल्ट ऑफ इस्लाम में और बायरन ने चाइल्ड हेरल्ड्स पिलग्रिमेज में स्पेंसेरियन स्टेंजा यूज़ किया। तो स्पेंसर को पोएट्स पोएट भी कहा जाता है और ये टाइटल इनको चार्ल्स लैम्ब ने दिया था। तो बहुत बड़े पोएट हैं एडमंड स्पेंसर जी। तो यहाँ तक पोइट्री कंप्लीट हो गई। अब आगे चलते हैं जी एलिजाबेथन प्रोज। तो प्रोज भी एक योनरा इस टाइम में मौजूद है और अच्छी प्रोज जी। Elizabethan prose, origin of modern English prose यहाँ से होती है जी। और books on history, adventure, travels, translation of Italian stories, ये सारी यहाँ इस टाइम पे आ, ये प्रोज की फॉर्म्स थी। इसके अलावा कुछ पॉलिटिकल पैम्फलेट्स, कुछ रिलीजियस पैम्फलेट्स भी लिखे गए, वो भी प्रोज की ही फॉर्म में आते हैं। तो अगर प्रोज राइटर्स देखें तो इसमें जॉन लिली बहुत बड़े प्रोज राइटर हैं और इन तमाम प्रोज राइटर्स में से ड्रामेटिस्ट भी थे, लेकिन एज ए प्रोज राइटर ये ज़्यादा पॉपुलर हुए और इनका वो स्टाइल था जो कि रेनेसांस पीपल जिसको पढ़ना चाहते थे। इनका वर्क है यूफ्यूस। सिडनी बड़े पोएट हैं, बड़े प्रोज राइटर भी हैं। इनका वर्क है आर्केडिया, प्रोज पेस्टोरल रोमांस इसे हम कहते हैं। और एक और भी इनका प्रोज वर्क है अपोलॉजी फॉर पोइट्री। इसमें पोइट्री को डिफेंड करने के लिए इन्होंने एक वर्क लिखा। पोइट्री के ऊपर काफ़ी क्रिटिसिज्म हो रही थी रिलीजियस पीपल की तरफ से, तो उसको डिफेंड करने के लिए अपोलॉजी फॉर पोइट्री इन्होंने लिखा। इसके अलावा तीसरे प्रोज राइटर है Malory, Thomas Malory, Morte d'Arthur ये इन्होंने लिखा। तो इस तरह ये तीन बड़े प्रोज राइटर जिन्हें हम कोट कर सकते हैं, जिन्हें हम मेंशन कर सकते हैं, एलिजाबेथन प्रोज के अंदर मौजूद थे। इसके अलावा बाइबल ट्रांसलेशन, बाइबल ट्रांसलेशन वैसे प्यूरिटन एज में होती है, अगर एज वाइज देखें इस एज में भी हम इसे इंक्लूड करते हैं कि first time in history of English, in history of England Bible को सरकारी सतह पर हुकूमत ने ट्रांसलेट करवाया। इससे पहले भी ट्रांसलेशंस हो रही थी, जैसे कि बीड है, उन्होंने सबसे पहले इंग्लिश को ट्रांसलेट की, बाइबल को ट्रांसलेट किया। जॉन वाइक्लिफ की ट्रांसलेशन मौजूद थी, आ, लेकिन पहली दफ़ा सरकारी सतह पर जो है वो बादशाह ने किंग बाइबल को ट्रांसलेट करवाया और किंग जेम्स वन ने उसको ट्रांसलेट करवाया और उन्हीं के नाम पे फिर उसका नाम रखा गया किंग जेम्स बाइबल। उसको ऑथराइज वर्जन कहा जाता है। Sixteen zero four to sixteen eleven, सात साल के ड्यूरेशन में ये ट्रांसलेट हुई। सिक्सटीन ज़ीरो फोर में काम शुरू होता है और सिक्सटीन इलेवन में कंप्लीट होता है। फोर्टी सेवन स्कॉलर्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया, सिक्स पैनल्स ऑफ ट्रांसलेटर बने और सेवन इयर्स के ड्यूरेशन में ये मुकम्मल होती है और इसे ऑथोराइज वर्जन कहा जाता है। आ, तो बाइबल की ट्रांसलेशन क्या है कि बाइबल क्योंकि प्रोज़ में है प्रोज़ की एक फॉर्म है तो बाइबल की ट्रांसलेशन से प्रोज़ वर्कर्स को सॉरी प्रोज़ राइटर्स को एक नई डायमेंशन मिल गई, उन्हें इंकरेजमेंट मिली कि प्रोज़ में भी हम एक अच्छा लिटरेचर प्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक है तो ये बाइबल की ट्रांसलेशन प्रोज़ की डेवलपमेंट में एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप था और फिर इसीलिए फिर बाद में जाके नावल जनरेट होता है। तो बाइबल ट्रांसलेशन ये भी लिटरेचर का एक बड़ा इंपॉर्टेंट अहम जो है ये एक पार्ट है। First English translation of Bible is by Bede और पहली जो बाइबल थी वो बीड ने 735 में ट्रांसलेट की थी। ठीक है जी तो यहाँ तक हमारी Renaissance Age कंप्लीट होती है।